नमस्कार दोस्तों, मैं KLS KANHAIYA, आप सभी लोगों का सरकारी मास्टर में बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, हम लोग अभी तक जो प्रत्यय पढ़ रहे थे वो आपके क्लियर हुए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, आपको मैं बता दूं, यहाँ से आपका प्रश्न बनता ही बनता है, ठीक है। यहाँ से आपका प्रश्न ये सब बनते ही बनते हैं, इस चीज़ को नोट कर लीजिएगा। और ये आपका कारक और विभक्ति को लेकर, इसमें आपको बहुत कंफ्यूजन होता है, लेकिन कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। एक एक चीज को क्लियर कराऊंगा, बस आप लोग पढ़ने पर थोड़ा ध्यान दीजिए। मोस्ट welcome सभी का, वेरी गुड आफ्टरनून एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। जो लोग लेट आ रहे हैं उनको भी ध्यान रखिए, तो क्लास को टाइम से लीजिएगा और आपकी क्लासेस को कम से कम 1, 2 से 3 बार देखना चाहिए, जिससे कि आपको एक एक चीज कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो हाँ, ऑडियो वीडियो बिल्कुल सही है कि नहीं है? चलिए, कारक तथा विभक्ति, very good very good, thank you so much, most welcome. अब चलिए हम लोग बात करते हैं कि आपकी देखिएगा जो भी चीजें हैं यहाँ पर कारक से रिलेटेड, विभक्ति से रिलेटेड। देखो, कारक होगा तो विभक्ति होगी, विभक्ति होगी कोई ना कोई कारक होगा, ये एक दूसरे के पूरक हैं और तभी हम लोग साथ में पढ़ते हैं कारक तथा विभक्ति। परिभाषा क्या, यही परिभाषा आती है जो आपकी सामने लिखी हुई है कि क्रियाम करोति इति कारकम, कहा कि क्रिया को सिद्ध करने वाला उसे हम कारक कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी कार्य को कर रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, अगर आप नहीं है तो कौन पढ़ेगा? पुस्तक पढ़ेगी नहीं ना। हाँ, इसीलिए क्रिया को करने वाला, करने वाला अर्थात कौन? कारक, कर्ता। और कर्ता, ठीक है, करने वाला, उसे हम कारक कहेंगे। अब कर्ता में कौन सी व्यक्ति है? प्रथमा है, द्वितीया है, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, जो भी है, ठीक है। हाँ, क्रिया जनकत्वम कारकत्वम, क्रिया का जो जनक है भाई, जैसे मान लीजिए आप कोई क्रिया कर रहे हैं, चल रहे हैं, तो आपने पैदा की है, जन्म दिया किसको? चलने को। तो जनक कौन है? पिता कौन है? क्रिया को जो करने वाला है, जो जनक होता है, कर्ता, वह कारक है, ठीक है। सबसे सटीक और सभी विद्वानों ने जो डेफिनेशन मानी है वो तीसरी मानी है। कौन सी तीसरी मानी है? क्रियान्वयित्वम कारकत्वम। ये क्या कहता है? क्रिया के साथ जिसका सीधा संबंध होता है, कहा कि ये कर्ता है और ये क्रिया है, इसका सीधा संबंध हो, इसके बीच में कोई आए ना, उसे हम कारक कहते हैं, ठीक है। इतनी बात सभी को क्लियर है? वेरी गुड, बहुत सुंदर। अरे भाई, चलिए कोई बात नहीं, सॉरी। कारकों की संख्या कितनी होती है? 6। 6 में कौन कौन से कारक हैं? तो कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान और अधिकरण। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप सारे नोट्स बना सकते हैं जो कि वेस्ट होंगे, वेस्ट वेस्ट आपको कंटेंट मिल रहा है, ठीक है। हाँ चलिए अब देखिएगा, अब 6 कैसे होंगे? विभक्तियां 7 हैं तो कारक 6 कैसे हो सकते हैं? तो नोट यहां पर लिखा है, ये 1000 का नोट नहीं ना 500 का, ये नोट थोड़ा है आपको एक माइंड में सेट करने के लिए क्यों है। तो कहा कि संबंध और संबोधन दो कारक और हैं, दो विभक्तियां और हैं। तो भैया इन्होंने कहा कि कारक नहीं माना जाता। क्यों नहीं माना जाता? कहा कि जो संबंध कारक इसलिए नहीं माना जाता है कि क्रिया के साथ सीधा संबंध नहीं होता है, संबंध नहीं होता है। इतनी बात समझ में आ गई सभी को? ओके हाँ। और संबंध संबोधन क्यों नहीं माना जाता है? कहा कि हम कर्ता में प्रथमा व्यक्ति का प्रयोग कर चुके हैं, प्रथमा व्यक्ति का प्रयोग कर चुके हैं, ठीक है, तो हम बार बार प्रयोग नहीं करेंगे, तो इसलिए संबोधन को कारक नहीं माना है, ठीक है। मतलब ये इन्होंने कहा कि कर्ता में हम प्रथमा व्यक्ति का प्रयोग कर चुके हैं और संबोधन में भी प्रथमा व्यक्ति होती है, तो हम दो दो बार क्यों करें, इसलिए इसको कारक की श्रेणी से निकाल दे, लेकिन विभक्ति के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे, ठीक है। और षष्ठी संबंध और कारक नहीं है, लेकिन षष्ठी जो विभक्ति है ये तो हम पढ़ेंगे, राइट। सभी को क्लियर है? वेरी गुड। पानी पी लिया जाए बिल्कुल। अब देखो कारक और कारक चिन्ह, जिसको स्क्रीनशॉट लेना वो ले ले, तब तक मैं थोड़ा जल ग्रहण करता हूं। अरे भाई मेरी जलमान है, जल लाओ। प्रथमा व्यक्ति में कारक कौन सा होगा, चिन्ह कौन सा होगा, थोड़ा पढ़िए। देखिए तो देखिए ये आपकी विभक्ति है जो 7 विभक्तियां होती हैं, ये आपके कारक हैं जो 6 होते हैं और चिन्ह ये सभी में आते हैं। अब जब आप अनुवाद करते हो, तो ये आपके प्रयोग में लाते हैं अनुवाद में, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है प्रयोग करने के लिए, जिसे अनुवाद सीखना है वो इनको रट ले। <clears throat> प्रथमा व्यक्ति कहां होगी? कर्ता में ने चिन्ह, द्वितीया में कर्म होगा को चिन्ह, तृतीया में करण होगा से या के द्वारा होगा, चतुर्थी में संप्रदान होगा के लिए होगा, पंचमी में अपादान कारक है से अलग होगा, षष्ठी में संबंध है कारक में नहीं माना गया, सप्तमी कारक माना गया अधिकरण है में पर है, लेकिन षष्ठी संबंध इसलिए कहा कि चाचा चाची फूफा फूफी जो भी है आपके वगैरह वगैरह वगैरह, उसका उसकी इसका उसके जे वो सब आ जाएंगे, ठीक है। तो और संबोधन में कहा कि जो संबोधन, अरे यहां आओ, कहां जा रहे हैं, तो वह संबोधन हे अरे भो, अरे अचानक चौंक जाना, अरे ये बात है, अभी तो हम आए थे, ओहो तो ये था, ऐसे में आप संबोधन करेंगे, ठीक है। तो ये आपके कारक चिन्ह क्लियर हो जाएंगे। मोस्ट welcome, नमस्कार, वेरी गुड आफ्टरनून। चलिए आगे बात करते हैं संबंध और संबोधन, तो इनके बारे में महत्वपूर्ण जान लिया। तो षष्ठी विभक्ति होगी, कारक नहीं होगा, ठीक है, हाँ। और आपका संबोधन होगा लेकिन ये कारक नहीं होगा, समझ गए। तो इन दो चीजों को हमेशा याद रखिएगा, प्रश्न बन जाता है। स्टार्ट करते हैं प्रथमा विभक्ति। प्रथमा विभक्ति क्या है, ठीक है, प्रथमा विभक्ति क्या होती है, किसमें प्रयोग होती है, ये सारी चीजें आप लोग जानते हैं ना, हाँ ठीक है। चलिए पहला सूत्र है, देखो जल्दी आया, आज हम लोग केवल प्रथमा व्यक्ति एक भूमिका बनाएंगे कारक की, प्रथमा व्यक्ति का ही प्रयोग करेंगे। द्वितीय आपकी बहुत बड़ी है, उसको प्रयोग उसकी हम अगली क्लास लाएंगे, है ना। तो इन व्यक्तियों को, इन कारकों को पढ़ते चलिएगा। स्वतंत्रता कर्ता, कर्ता कैसा है? कर्ता एकदम स्वतंत्र है, किसी से कोई मतलब नहीं है। क्रिया करने में जिसकी स्वतंत्रता मानी जाए, तो कर्ता को कोई दबाता है, मुखिया को कोई कुछ कहता है? मुखिया जो कहेगा वो कार्य होगा घर में, राइट। हाँ, मानी जाए वही करता हुआ। कहा कि क्रिया करने में जिसकी स्वतंत्रता मानी जाए, वही फ्रीडम आपको दे दो, आपके घर वाले जाइए जहां जाना चाहो, जिससे मिलना, जहां घूमना, जहां पढ़ना जाइए, फ्रीडम है, आप जो चाहे वो कर सकते हैं, आप करता होगे, ठीक है। इसी सूत्र से कर्तृ संज्ञा होगी, राइट। जैसे अनुवाद, रामा आपणम गच्छति। अब ये कह रहा है कि स्वतंत्रता मानी जाए किसकी, क्रिया करने में। तो जो राम है वो क्या कर रहा है, जा रहा है। कहां जा रहा है, बाजार जा रहा है। इसका अनुवाद ये हुआ, राम बाजार जाता है। तो क्रिया क्या, जाना है। अब बताइए भैया, राम है, स्वतंत्र है, जा रहा है। उसके पिताजी कहे कि नहीं जाना है, कि आप जाइए, उसके बाद अपने चाचा की दुकान है उस पर ये लीजिएगा, उसके बाद उसके आगे जाके एक लोग मिलेगा, उसकी बाइक मिलेगी, वहां से बैठ के तब बाजार जाना है। तो ये संबंध हो गया, ठीक है। तो कर्ता कैसा हो, स्वतंत्र हो। कारक किसे कहेंगे, स्वतंत्र हो। क्रिया का सीधा संबंध हो। तो भैया यहाँ बीच में कोई कुछ है, आप है, ये कर्म है, इससे कोई संबंध नहीं है। कहा कि राम किससे जा रहा है, जा रहा है, कहां जा रहा है, बाजार जा रहा है, ठीक है। तो राम क्या स्वतंत्र है, ऐसा तो नहीं है भाई बाजार जा रहा है, बीच में उसकी इच्छा होगी नहीं जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा, लेकिन स्वतंत्र है। इसलिए रामा में क्या हो जाएगी, प्रथमा विभक्ति हो जाएगी। विसर्ग दिख रही है, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए वेरी गुड, आगे बात करते हैं। सूत्र है प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा। चार शब्द हैं आपके, 1 2 3 4। ये कहता है कि प्रातिपदिकार्थ मात्र में प्रथमा व्यक्ति होती है। कहा कि जो शब्द स्वार्थ, अपने अर्थ का, ठीक है, द्रव्य, ओके, लिंग, संख्या, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो इनका बोध कराएं, किसका, इनका बोध कराएं। और कारक भी जोड़ लीजिए, कारक है। ये पांच शब्द का जो बोध कराएं भाई, द्रव्य है, कारक है, संख्या है, लिंग है, स्वार्थ है, इन शब्दों का जो सार्थक अर्थ का बोध कराएं उसे हम प्रातिपदिकार्थ कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल, उच्चई का की ऊपर, इस शब्द का अर्थ है ऊपर, और यह सत्य बात है, उच्चई बोल देने से व्यक्ति को पता चल जाता कि ऊपर के लिए कहा गया। और कहा जाए नीचई, नीचई, तो कहा कि जिस व्यक्ति से कहा गया वो भी कह रहा कि नीचे जाओ। कहा गया कि कृष्णा, कहा कि ये कृष्ण है। कहा गया कि ये श्री लक्ष्मी है, ठीक है, समझ रहे हो। कहा गया कि ज्ञानम, ठीक है, का ज्ञान है, ये एक निश्चित अर्थ को दे रहा।
कृष्णा लिंग को बता रहा है, श्री बता रहा है, नीच ज्ञानम द्रव्य कारक भी है। ये सारी चीजें जहां भी आए वहां प्रातिपदिकार्थ होगा। और जो एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं यही एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। चलिए सेकंड पॉइंट है लिंग मात्र। ये कहता है लिंग मात्र में ही प्रथमा विभक्ति होगी। अब देखो इसमें उच्च ही प्रथमा है, नीचे ही में है, कृष्णा में है, ज्ञानम में है, श्री में है। ज्ञानम आपका नपुंसक लिंग का, ठीक है, याद रखिएगा। अब लिंग मात्र में क्या है, कहा कि बोला हमने तटः, प्रथमा विभक्ति हुई कि नहीं हुई, तटी तटम। अब देखो तटम क्या है, ये नपुंसक लिंग में एक वचन बनता प्रथमा विभक्ति में, तटी स्त्रीलिंग में, तटः पुल्लिंग, ओके। हाँ, तो ये चीजें आपको होनी चाहिए याद भी, और यहां से प्रश्न कई पूछे जाते हैं। पूछ देगा कैसे, कहा कि जो तटी है यह किस सूत्र से प्रथमा विभक्ति हुई है, तो लिंग मात्रे सूत्र से। अगर ये न दिया हो और पूरा दिया हो प्रातिपदिकार्थ लिंग मात्र, लिंग परिमाण मात्र प्रथमा, तो इन सभी में प्रथमा विभक्ति हो जाएगी। अगर ऐसा दिया हो कि प्रातिपदिकार्थ मात्र में होगी या लिंग मात्र में होगी या परिमाण मात्र में होगी या वचन मात्र में होगी, ठीक है, हाँ, तो आप लिंग मात्र लगा के आइएगा, समझ गए। यही उदाहरण आपसे पूछे जाते हैं। अगला परिमाण मात्र। परिमाण क्या होता है, नाप तौल। नाप तौल, जिस चीज को आप नापते हैं तौलते हैं। ये पहले से लिया गया है एग्जाम्पल। जैसे पहले क्या होता था कि आप एक टोकरी है, क्या है, टोकरी है, ओके। इस टोकरी में आपने जो भर के दिया और वही मैंने आपको दे दी। इस टोकरी में भर के आपने जो मुझे दिया, लिया या कुछ भी, तो वही टोकरी भर के हम क्या करेंगे, आपको भी दे देंगे। तो कहा कि इसमें तराजू नहीं चलती थी, जो आज जो चल रहे इलेक्ट्रॉनिक्स तोलने के लिए वेट वगैरह ये सारी चीजें, पहले ये नहीं चलता था। पहले क्या होता कि एक मान लीजिए एक गिलास ले लिया बड़ा सा, ये गिलास आप ले जाइएगा, यही गिलास भर के मुझे तेल मठा दूध जो भी है देना है दे दीजिएगा। तो कहा कि परिमाण मात्र है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है जैसे द्रोणो ब्रीहि, द्रोणो ब्रीहि। अब द्रोणम ओ हो गया है, लेकिन इसका मूल रूप क्या रहता है, द्रोणा, ठीक है, द्रोणा ब्रीहि। इसलिए इन दोनों में प्रथमा विभक्ति हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। द्रोण ब्रीहि, ब्रीहि माने होता चावल, द्रोण माने टोकरी, ठीक है। तो कहा कि एक टोकरी भर कोई नाप करके देना। अब वचन मात्र क्या होता है, कहा कि वो वचन नहीं कि वचन ले तीन बार, करोगे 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 कि नहीं करोगे कि नहीं करोगे कि नहीं करोगे, ये सब करोगे, तो वो वचन नहीं है। हाँ <laughs> वही तो, ठीक है। वचन मात्रे का मतलब होता है कि जैसे एका द्वौ बहवा, मतलब एक वचन, ठीक है, द्विवचन और बहुवचन। वचन से मतलब ये होता है, बहवा माने बहुत से, दो माने दो, एक माने एका, ठीक है। तो यहां पर लगा लीजिए उदाहरण में, तो इस प्रकार से आपके वचन मात्र हो जाएंगे। चारों शब्द हो गए, सभी को क्लियर है कि नहीं बताइए, यानी कोई डाउट जल्दी से कमेंट करिएगा, फटाफट करिएगा। वेरी गुड, वैसे तो समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से, ठीक है। हाँ, आगे बात करते हैं, अगला सूत्र है संबोधने चा। ये क्या कहता है, आपने पीछे अभी पढ़ा है कि नहीं है? हाँ, पढ़ा कि नहीं पढ़ा? बिल्कुल। तो कहा कि संबोधने चा क्या कहता है कि संबोधन में प्रथमा व्यक्ति होती, बस ये कहता है। जैसे जैसे हे राम गच्छति, ठीक है, ले लीजिए, हे राम गच्छति, ठीक है, गच्छति नहीं करिए, इसे एक कर लीजिए, हे राम आगच्छ कर लीजिएगा, लोट लकार में प्रयोग कर लीजिए, क्योंकि बन नहीं रहा व्यवस्था। आगच्छ ये सही है, क्योंकि अरे राम यहां आओ, अत्र आगच्छ, अरे राम आओ, ऐसे कह दो। तो कहा कि हे राम में क्या है, प्रथमा व्यक्ति है, तो इसलिए प्रथमा व्यक्ति के कारण यहां क्या हो जाएगी वो, तो इस संबोधन चार सूत्र से क्या हो जाएगा, प्रथमा व्यक्ति हो जाएगी। तो यहां आपका कर्ता कारक नहीं होगा, कर्ता कारक नहीं होगा। समझ गए जो लोग लेट आ रहे हैं वो भी पिछली वीडियो देख लेना और ये भी देखते चलना, ओके। तो कर्ता कारक में प्रथमा व्यक्ति नहीं हो, वो सॉरी कर्ता कारक नहीं होगा, लेकिन विभक्ति तो पढ़ेंगे, तो इसमें विभक्ति होती है, ठीक है। क्लियर है इतनी चीजें। आगे बढ़ते हैं, तो लास्ट सूत्र है उक्ते कर्तरी प्रथमा, ठीक है। ये कहता है कर्तृवाच्य में जहां कर्ता उक्त हो, उक्त माने कहा गया हो, लिखा हो, तो वहां प्रथमा विभक्ति होती है। जैसे एग्जाम्पल वेरी सिंपल है, ज्यादा कठिन भी नहीं है और इस चीज को आप कर सकते हो, ठीक है। हाँ, जैसे मैंने कहा कि एक वाक्य लिख दिया, रामा गृहम गच्छति, राम घर को जाता है, और एक वाक्य मैंने लिख दिया है गृहम गच्छति। आप बताओ इसमें उक्त कर्ता किसमें है, उक्त कर्ता या कहा गया कर्ता क्या हो, बताइए, ठीक है, वेरी गुड।
तो कहा कि राम घर जाता है, लेकिन कौन जाता है, ये प्रश्नवाचक हो गया। कहा कि राम घर जाता है, ये पूरा सेंटेंस है। तो इसमें कर्ता जो कहा गया है उसमें नहीं कहा गया है, यही अंतर है, समझ गए। तो इसलिए यहां पर उक्त कर्ता कहा गया रहता है, उसमें प्रथमा व्यक्ति होती है, इसीलिए यहां पर राम शब्द में रामा बन जाएगा, प्रथमा व्यक्ति हो जाएगी। इतनी सभी को क्लियर हुआ कि नहीं बताइए, ठीक है। हाँ, आगे आप लोग पढ़ेंगे द्वितीय व्यक्ति कर्मकारक को, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। और आप लोग इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करिएगा, सभी को पहुंचाइएगा। सारी चीजें विधिवत तरीके से मैं दे रहा हूं फ्री, अच्छे से पढ़िएगा, समझिएगा, ठीक है। Thank you so much. Video को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.